हेलो बच्चों, आपके अपने CLC द्वारा स्टार्ट की गई अपने पास में GURUNEETi, जिसमें अपन प्रीवियस ईयर के पेपर्स को डिस्कस करते हैं, का अपने पास में ये नेक्स्ट हम प्लांट डाइवर्सिटी सेकंड के पेपर्स को डिस्कशन करेंगे, जिसमें अपने पास में फंजाई आएगी। ये 4 नंबर की GURUNEETi है। तो अब हम इसको अपने पास में आगे स्टार्ट करते हैं। तो इसमें फंजाई और प्लांट किंगडम को हमने इंक्लूड किया है। पहला क्वेश्चन है isogamous condition with non flagellated. ठीक है बेटा, तो अपने पास में non flagellated gametes is found in. Isogamous की बात कर रहा है। आइसोगैमस का मतलब होता है कि अपने पास में सिमिलर गैमेट होने चाहिए। ठीक है, तो सेम होना चाहिए अपने पास में गैमेट्स। तो समयुग्मक मतलब युग्मक समान होने चाहिए। तो समयुग्मक की कंडीशन जो होती है वो बिना फ्लैजिला के नॉन मोटाइल गैमेट्स की किस में पाई जाएगी, स्पाइरोगायरा में पाई जाएगी। आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो आइसोगैमस एंड आइसोगैमस इनकी बात होती है। ठीक है, ये अपने पास में मोटाइल भी हो सकते हैं और नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद में बारे में बात कर रहा है, उभयलिंगश्रेयी पादप कारा किसके होने को दर्शाता है? मोनोसियस प्लांट कारा सो अक्रेंस ऑफ। कारा जो होता है बेटा, इसके ऊपर काफी क्वेश्चंस अपने पास में आए थे, पहले भी आए थे, अभी भी आते हैं। कारा के अंदर क्या होता है, पहली बात तो आपको इंफॉर्मेशन ये दे ही रखी है कि मोनोसियस प्लांट होता है। मोनोसियस प्लांट का मतलब होता है अपने पास में बाइसेक्सुअल, हर्माफ्रोडाइट और मोनोसियस, ये तीनों कंडीशन एक जैसी ही होती है। एक नहीं बोल सकते, एक जैसी बोल सकते हैं, सिमिलरिटी में हम इसको ले सकते हैं। तो बाइसेक्सुअल अपने पास में मतलब मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन अपने पास में एक ही प्लांट के ऊपर होंगे। तो कारा जो होती है, कारा में एक ब्रांच के ऊपर नीचे की तरफ अपने पास में कौन होता है बेटा, मेल होता है, और ऊपर की तरफ अपने पास में कौन होती है, फीमेल होती है। तो अपने पास में इसलिए ये क्या हो गया, मोनोसियस प्लांट हो गया। तो अपर एंथ्रीडियम नहीं, एंथ्रीडियम अपर हो ही नहीं सकता है। तो अपने पास में अपर उगोनियम बिल्कुल सही बात है, and lower antheridium, oogonium female के लिए और एंथ्रीडियम अपने पास में किसके लिए, मेल के लिए यूज किया जाता है। लेकिन खास बात यह है कि कारा के अंदर अपने पास में, अ, उगोनियम और अपने पास में एंथ्रीडियम टर्म की जगह ग्लोब्यूल और नोक्यूल टर्म यूज की जाती है। ठीक है, एंथ्रीडियोफोर एंड आर्किगोनियोफोर, इसका तो कोई मतलब नहीं है, ये लोअर ब्रायोफाइट्स में होते हैं, एंथ्रीडियोफोर आर्किगोनियोफोर, तो ये तो गलत हो जाएगा। स्टेमन और कार्पल्स हायर प्लांट्स में होते हैं, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। तो अपने पास में बच जाएगा second option correct, upper oogonium lower antheridium on same plant. तो आंसर अपने पास में क्या हो जाएगा फोर्थ में, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following show isogamy with non flagellated gametes. देखो बेटा, AIPMT 2014 में ये क्वेश्चन आया हुआ था, और इधर देखो अपने पास में AIPMT NEET 2013 में, मतलब दोनों क्वेश्चन सेम ही है। Non flagellated gamete isogamy, isogamy का मतलब हो गया समान, और नॉन फ्लैजिलेटेड अपने पास में आंसर उसी की तरह चला जाएगा, कौन, स्पाइरोगायरा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर अपन आते हैं, which of the following fungi contain hallucinogen.
हेलुसिनोजन क्या होता है बेटा? हेलुसिनोजन जो होता है ऐसा सबस्टेंस होता है, मतलब जिसके अपने पास में भ्रामक सबस्टेंस अपन बोल सकते हैं। हेलुसिनोजन के लिए अपन एक टर्म यूज किया जा सकता है भ्रामक, मतलब एक तरह का नशा होता है। जब आपको लगता है, जब आप इस हेलुसिनोजन सबस्टेंस को इंटेक करते हैं तो लगता है हवा में घूम रहे हैं, वैसे वाला अपने पास में काफी पावरफुल अपने पास में नशा होता है। तो which one of the following fungi contain hallucinogen, किस फंजाई के अंदर हेलुसिनोजन सबस्टेंस निकलते हैं? तो ये अमेंटिया मस्कारिया, ये पुराना क्वेश्चन है बेटा, तो एनसीईआरटी के आउट ऑफ अपने पास में ये इंफॉर्मेशन है, तो इसको याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, which one of the following is wrong about Chara. मैंने पहले भी बताया था कि कारा के ऊपर काफी क्वेश्चंस अपने पास में आए हुए हैं। कारा एक ग्रीन एल्गी है, तो कारा के लिए क्या सही है? तो अब देखिएगा अपने पास में upper oogonium and lower round is antheridium, तो ये अपने पास में सही है कारा के लिए। ग्लोब्यूल और नोक्यूल प्रेजेंट इन सेम प्लांट, ये भी सही है। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि ग्लोब्यूल और नोक्यूल बोलते हैं कारा के अंदर, और अपने पास में oogonium antheridium term generally use नहीं किया जाता। अपर एंथ्रीडियम नहीं, अपर नहीं हो सकता, एंथ्रीडियम हमेशा लोअर साइड में होता है, तो ये रॉन्ग हो गया। Globule is male reproductive structure, बिल्कुल सही बात है, मेल ग्लोब्यूल है, और नोक्यूल जो है वो अपने पास में कौन है बेटा? फीमेल है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, a location with growth of lichen on the tree indicate that the, मतलब अपने पास में प्रचुर मात्रा में कहां पर ग्रोथ करते हैं, या मान लो कि लाइकेन प्रचुर मात्रा में ग्रोथ कर रहे हैं, ये किस चीज का संकेत देता है? तो बच्चों आप जानते हो कि लाइकेन जो होते हैं वो पॉल्यूशन इंडिकेटर होते हैं, जहां पर पॉल्यूशन होता है वहां पर लाइकेन अपने पास में ग्रो नहीं करते हैं। जनरली SO2 polluted area में लाइकेन ग्रो नहीं करते हैं, इसलिए लाइकेन एक्सट्रीम ग्रोथ कर रहे हैं, इसका मतलब एरिया क्या है? नॉन पॉल्यूटेंट है, स्थान प्रदूषित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one, which of the following is responsible for peat formation. आपको पता है बेटा कि आप कोल के टाइप पढ़ते हो तो अलग-अलग टाइप के कोयले आपको पढ़ने को मिलते हैं। उसमें एक अपने पास में पीट कोयला आता है जो सबसे लो क्वालिटी का कोयला आता है, एंथ्रासाइट वगैरह आपने बहुत सारे कोल के टाइप पढ़े होंगे, उसमें पीट कोयला सबसे लो क्वालिटी का कोयला होता है। और आपको पता है कि स्पेगनम दलदल मॉस बोलते हैं इसको, और ये अपने पास में दलदली क्षेत्रों में उगता है। धीरे-धीरे वो दलदल चट्टान में चेंज हो जाती है और ये उन चट्टानों के बीच में कोयले के रूप में निर्मित हो जाता है। तो स्पेगनम हमारे पास में पीट कोल के रूप में प्राप्त होता है। नेक्स्ट अपने पास में एगार एगार ऑब्टेन फ्रॉम, आपसे पूछा है एगार एगार किससे ऑब्टेन होता है। आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो कि एगार एगार का उपयोग आइसक्रीम और जेली बनाने के लिए किया जाता है और ये रेड एल्गी का अपने पास में प्रोडक्ट होता है। आइसक्रीम और जेली को गाढ़ा करने के लिए हम एगार एगार को यूज करते हैं। ये अपने पास में गोंद जैसा सबस्टेंस होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is sac fungi. बेटा आप जानते हो एस्कोमाइसिटीज में एस्कस बनता है, वो कैसा बनता है, सैक लाइक बनता है। तो एस्कोमाइसिटीज का एस्कस सैक लाइक बनता है, तो इसलिए इस फंजाई को अपन क्या बोलेंगे, सैक फंजाई बोलेंगे। तो इसमें अपने को किसका मेंबर छांटना है, एस्कोमाइसिटीज का मेंबर छांटना है, जो कि आपको पता है पेनिसिलियम नोटेटम हो जाएगा। तो आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, फर्स्ट। अब आपसे पूछा है Khalistan is the reindeer moss. Reindeer moss जो है ये एक ट्रू मॉस नहीं है बेटा, ये लाइकेन होता है, इसको अपन राइंडियर मॉस के नाम से जानते हैं। तो इसको अपने पास में आंसर जो होगा टेंथ नंबर क्वेश्चन में अपन देंगे अपने पास में क्लोडोनिया रेग्निफेरना। ये हमारे पास में क्या है, रेंडियर मॉस है, ये लाइकेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आ, कह रहा है कि which stain to use to stain fungi. Fungi को कलर्ड करने के लिए या फंजाई को देखने के लिए हम कौन सी डाई को यूज करते हैं? फंजाई के हाइफी या माइसीलियम के ऊपर ये डाई डाली जाती है कॉटन ब्लू, जिससे फंजाई का कलर आ जाता है और हम फंजाई का आइडेंटिफाई कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, who discover the first antibiotic penicillium. प्रथम प्रतिजैविक पेनिसिलियम की खोज किसने की थी? तो आपको पता है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलियम नोटेटम में फर्स्ट एंटीबायोटिक अपने पास में पेनिसिलिन की डिस्कवरी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है one gene one enzyme theory was first given Beadle and Tatum by study of. ये आप जेनेटिक्स में पढ़ते हो बेटा, प्लांट किंगडम की ड्रोसोफिला जिसको अपन न्यूरोस्पोरा बोलते हैं, न्यूरोस्पोरा पर स्टडी करते हुए बेडल और टेटम ने अपने पास में one gene one enzyme hypothesis दी थी। तो यहाँ पर आंसर कौन चला जाएगा, न्यूरोस्पोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which group of fungi is called algal fungi. Algal fungi आपको पता है बेटा आवास के कारण से शैवालीय कवक कहा जाता है, फाइसो फाइकोमाइसिटीज। आवास के कारण से क्या कहा जाता है इसको अपने पास में एल्गल फंजाई। नेक्स्ट अपने पास में है synzoospore are found in Khalistan member of Chlorophyceae. सबसे पहले बात आती है बेटा कि ये सिंजूस्पोर क्या होते हैं, तो ये जूस्पोर का ग्रुप होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, सिंजूस्पोर बोलते हैं। और सिंजूस्पोर जो होते हैं ये वाउचेरिया में देखने को मिलते हैं, ये ग्रीन एल्गे का मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में, in most of lichen there is associated with. Lichen की बात कर रहा है बेटा, मोस्ट ऑफ लाइकेन। देखो लाइकेन जो है अपन सबसे पहले पढ़ते हैं तो अपन कहते हैं कि एल्गी, और अपने पास में फंजाई का जो रिलेशन है उसको अपन क्या बोल देंगे बेटा, लाइकेन बोल देंगे। दूसरा अपने पास में एल्गी में भी हम आते हैं तो बीजीए मिलती है मेनली, और फंजाई में हमें कौन मिलता है बेटा, एस्कोमाइसिटीज मिलता है। तो बीजीए और एस्कोमाइसिटीज का जो रिलेशन है, क्योंकि मैक्सिमम मेंबर जो बिलोंग करते हैं वो अपने पास में बीजीए से बिलोंग करते हैं, तो साइनोबैक्टीरिया और अपने पास में एस्कोमाइसिटीज जो है वो लाइकेन बनाते हैं most of. All fungi are, सभी फंजाई क्या है आपसे ये पूछा गया, तो फंजाई हेटेरोट्रोफ्स है, क्योंकि आप लोग जानते हो कि आर एच व्हिटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, ऑटोट्रोफ्स को प्लांटी में रखा था, हेटेरोट्रोफ्स को फंजाई और अपने पास में किस में रखा गया था, एनिमेलिया में, ठीक है। मोनेरा जो थे वो प्रोकैरियोट थे और जो यूनिसेलुलर थे वो अपने पास में कौन थे बेटा, प्रोटिस्टा वाले थे। तो इस प्रकार से पांच किंगडम बनाए गए थे। तो फंजाई किंगडम में हम ये कह सकते हैं कि हेटेरोट्रोफ्स होते हैं, उसमें सिम्बायोट भी आते हैं, सेप्रोफाइट भी आते हैं और पैरासाइट भी आते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है ectotropic mycorrhiza is found in. आप लोग जानते हो बेटा माइकोराइजा क्या होता है। माइकोराइजा आपको पता है हायर प्लांट का फंजाई के साथ में जो रिलेशन होता है उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, माइकोराइजा। हायर प्लांट और फंजाई अपने पास में माइकोराइजा रिलेशन बनाते हैं। फंजाई क्या करता है, फॉस्फोरस सबस्टेंस एब्जॉर्ब करके देता है, बदले में हायर प्लांट उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाते हैं। दोनों का सिम्बायोसिस एसोसिएशन माइकोराइजा कहलाता है। माइकोराइजा दो प्रकार का होता है, एक्टोमाइकोराइजा, एंडोमाइकोराइजा। एक्टोमाइकोराइजा में सरफेस से रिलेशन बनता है, एंडोमाइकोराइजा में कॉर्टेक्स अंदर तक अपने पास में फंजाई हाइपी प्लांट के अंदर घुसे होते हैं। तो हमारे पास में बात आती है 18 नंबर क्वेश्चन में। 18 नंबर क्वेश्चन में आपसे सिर्फ एक्टोमाइकोराइजा पूछा हुआ है, तो आप लोग जानते हो पाइनस जो है वो एक्टोमाइकोराइजा रिलेशन बनाता है, क्योंकि पाइनस के सीड से ही माइकोराइजा रिलेशन बन जाता है। पाइनस का सीड भी तब जर्मिनेट होगा जब उसको माइकोराइजा रिलेशन मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लाइकेंस। लाइकेंस के बारे में आपसे पूछा है, तो अपने पास में पहला ऑप्शन है कैन नॉट रिप्रोड्यूस, बिल्कुल गलत बात है। लाइकेन में मेनली फंजाई होता है तो डोमिनेंट, और इसलिए फंजाई की जो रिप्रोडक्शन स्टेज होती है वो लाइकेन में क्लियरली दिखाई देते हैं। Need a nitrogen source to live, बिल्कुल सही बात है भाई, नाइट्रोजन सोर्स के बिना तो रह ही नहीं सकती, थोड़े बहुत तो नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। Are the parasite on tree, नहीं पैरासाइट तो नहीं होती है क्योंकि अपना फूड खुद बनाती है। फंजाई में लाइकेन जो होती है उसमें अपने पास में एल्गी जो होती है वो अपना भोजन बना लेती है। विषम एबल टू एक्सट्रीम कंडीशंस, देखो बेटा एक्सट्रीम कंडीशंस में ये रहने के लिए एप्लीकेबल नहीं है। SO2 जैसे प्रदूषित क्षेत्रों में लाइकेन नहीं रहती है। तो अपन इसमें ये क्वेश्चन में हम ये भी नहीं कह सकते कि ये एक्सट्रीम कंडीशन में रहती है, तो इसका आंसर जो होगा वो सेकंड होगा, क्योंकि नाइट्रोजन सोर्स जनरली रिक्वायर्ड होता है। वैसे कोई इनमें सोर्स के रूप में नाइट्रोजन नहीं मिलती है, लेकिन नाइट्रोजन अपने पास में अवेलेबिलिटी चाहिए, क्योंकि रहना है जिंदा तो नाइट्रोजन एक मेन कंपोनेंट है, तो नाइट्रोजन सोर्स चाहिए। बस यहाँ पर अपने पास में एक्सट्रीम कंडीशन जैसे SO2 जैसे प्रदूषित एरियो में ये नहीं रहती है, इसलिए ये रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which vitamin is obtain from yeast. Yeast से कौन सा विटामिन ऑब्टेन होता है? ईस्ट से बहुत सारे विटामिन बी के प्रकार के, जैसे बी वन है, बी सिक्स है, बी ट्वेल्व है, बी के अधिकतर विटामिन ईस्ट से प्राप्त होते हैं बेटा। इंफॉर्मेटिव क्वेश्चंस है, आरपीएमटी के टाइम पर ऐसे क्वेश्चंस आते थे। Holdfast is found in which algae. Holdfast के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हो, जो भाग अपने पास में सबस्ट्रेटम से जोड़ करके रखता है एल्गी को, वो क्या कहलाता है? होल्ड फास्ट कहलाता है। और होल्ड फास्ट अपने पास में किसमें देखने को मिलेगा? यूलोथ्रिक्स में। आप जानते हो यूलोथ्रिक्स में ये नॉन ग्रीन सेल है, इसको अपन क्या बोलेंगे? Hold fast. फिर अपने पास में ये ग्रीन क्लोरोप्लास्ट वाली सेल आ जाएंगे। ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, VAM association in plants help in when vascular avascular mycorrhiza. ये माइकोराइजा ही है बेटा। तो अपने पास में माइकोराइजा का क्या काम होता है? फास्फोरस का अवशोषण, अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया भी था, मेनली फास्फोरस का अवशोषण करता है माइकोराइजा, तो आंसर सेकंड हो जाएगा। Alternation of generation exhibited by, किसमें प्रदर्शित होगा? Alternation of generation. Alternation of generation में हम ये कहेंगे बेटा, देखो प्लांट की लाइफ में दो लाइफ होती है, एक डिप्लॉइड जिसको अपन स्पोरोफाइट बोलते हैं, और एक अपने पास में क्या होती है बेटा, हैप्लॉइड जिसको अपन क्या बोलते हैं, गैमेटोफाइट। और समय के साथ में हम कह सकते हैं कि स्पोरोफाइट मियोसिस द्वारा किसमें चेंज होता है बेटा, गैमेटोफाइट में चेंज होता है, और गैमेटोफाइट अपने पास में फ्यूजन द्वारा किसमें चेंज होता है, स्पोरोफाइट में। तो गैमेटोफाइट का स्पोरोफाइट में चेंज होना और स्पोरोफाइट का गैमेटोफाइट में चेंज होना अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन के नाम से जाना जाता है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन जनरली सभी प्लांट्स में देखने को मिलता है। तो अपने पास में आंसर जो है बेटा वो हो जाएगा ऑल। 23 का आंसर 4 हो जाएगा अपने पास में ऑल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a collection of sporangia on a placenta covered by indusium is known as. Sporangia का कलेक्शन देखो बेटा, यहाँ पर आपको ये जो लीफ है जिस पर स्पोरेंजिया डेवलप होंगी वो क्या कहलाएगी, स्पोरोफिल कहलाएगी। तो ये स्पोरोफिल हो गई, इस पर अपने पास में बहुत सारी स्पोरेंजियाओं का ग्रुप होगा, ये स्पोरेंजिया है तो ये स्पोरेंजिया हो गई, और स्पोरेंजियाओं का जो ग्रुप होगा वो अपने पास में क्या हो गया, ये हो गया सोरस।
तो सोरस और बहुत सारे सोरस मिलकर के क्या बना लेंगे बेटा, सोराई। तो ऐसे सोराई हैं, सोराई में सोरस हैं और सोरस के अंदर क्या है, स्पोरेंजिया। ये सब किसके अंदर डेवलप होती है, स्पोरोफिल के अंदर। और ये कैरेक्टर किसका है बेटा, ये कैरेक्टर अपने पास में टेरिडोफाइट्स में फर्न्स का है। दूसरी बात करते हैं रेमेंटा की। तो रेमेंटा क्या होते हैं, रेमेंटा फर्न्स की जो अपने पास में लीफ होती है उस पर आने वाले छोटे-छोटे हेयर समान संरचना होती है जो न्यू लीफ की प्रोटेक्शन करने का काम करती है, इसको अपन क्या बोलते हैं, रेमेंटा बोलते हैं। क्लियर है बेटा? तो यहां पर आंसर चला जाएगा सोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में coralloid roots are found in. Coralloid root आपको पता है साइकस के अंदर जो रूट होती है बेटा उसमें बीजीए प्रेजेंट होती है, एनाबीना साइकेडी। ये बीजीए नाइट्रोजन फिक्सेशन करके अपने पास में किसको देती है, साइकस को देती है और अपने पास में सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाती है। ऐसी रूट जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाती है उन रूट को अपन बोलते हैं coralloid root. Next question, spore mother cell in bryophytes. Spore mother cell आप लोगों को पता है बेटा, स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट में स्पोर प्रोड्यूस करने के लिए स्पोर मदर सेल होती है। स्पोर मदर सेल जो होती है अपने पास में ये कैसी होगी, टू एन, क्योंकि इसमें मियोसिस होगा और मियोसिस होने से अपने पास में हैप्लोइड क्या बनेंगे बेटा, स्पोर बनेंगे। तो स्पोर मदर सेल डिप्लोइड होती है, उसमें मियोसिस होता है और मियोसिस होने से अपने पास में हैप्लोइड स्पोर बनते हैं। तो कैसी हो गई, डिप्लोइड, आंसर द्विगुणित सेकंड। नेक्स्ट है which of the following is smallest angiosperm. देखो बेटा दुनिया का सबसे छोटा एक्वेटिक होता है ये एंजियोस्पर्म, वुल्फिया है। वुल्फिया सबसे छोटा एंजियोस्पर्म होता है, ठीक है। नग्न आंखों से हम नहीं देख सकते, इसको माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following match correct, अपने पास में सही मिलान कौन सा है, सही सुमेलित को छांटना है आपको। तो सही सुमेलित अपने पास में एगेरिकस परजीवी होता है, नहीं ये तो गलत हो गया। फाइटोप्थोरा में पटवीन फाइकोमाइसिटीज का होता तो पटवीन हो जाता, बेसिडियोमाइसिटीज में पटवीन नहीं होता है अपने पास में सेप्टा, तो ये भी गलत हो गया। अब अल्टरनेरिया लिंग प्रजनन अनुपस्थित ड्यूटेरोमाइसिटीज, ये बिल्कुल सही बात है बेटा। अल्टरनेरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अभी या तो एब्सेंट होता है या डिस्कवरी नहीं की जाती है। जब तक फंजाई में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की डिस्कवरी नहीं की जाती है या एब्सेंट होता है तब तक उसको ड्यूटेरोमाइसिटीज का मेंबर माना जाता है। तो ये ड्यूटेरोमाइसिटीज का मेंबर है, ये सही है। म्यूकर आपको पता है फाइकोमाइसिटीज का मेंबर है, तो ये गलत हो गया। यहाँ पर अपने पास में फोर्थ ऑप्शन एस्कोमाइसिटीज के कारण गलत हो गया, ये अपने पास में एसेप्टेड के कारण गलत हो गया, और ये किसके कारण से रॉन्ग हो गया, पैरासिटिक फंजाई के कारण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है Which one of the following statement is wrong, गलत स्टेटमेंट को अपने को चूज करना है। तो सबसे पहले आपसे है mannitol is the stored food in Rhodophyceae. Rhodophyceae में मिनिटोल होता ही नहीं है बेटा, रोडोफाइसी में फ्लोरिडन स्टार्च होती है जो ग्लाइकोजन और ग्लाइकोप्रोटीन या स्टार्च के अपने पास में ज्यादा सिमिलर होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ये पहला ही रॉन्ग हो गया, दूसरा सही है। एल्जिन और कैरागिन एल्गी के प्रोडक्ट है, एगार एगार जेलेडियम और ग्रासिलेरिया से प्राप्त होता है, और क्लोरेला और स्पाइरुलिना दोनों यूनिसेलुलर एल्गी हैं जिनको अपने पास में अंतरिक्ष यात्री भोजन के रूप में प्रोटीन सोर्स के लिए यूज करते हैं, क्योंकि ये दोनों प्रोटीन से रिच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है male gametes are flagellated in. Male gametes flagellated किसमें होंगे बेटा? सबसे पहली बात तो ये होती है कि रेड एल्गी के जीवन में कोई भी मोटाइल स्टेज नहीं होती है, इसका मतलब रेड एल्गी में कभी भी आपको मोटाइल स्टेज कंसिडर नहीं करनी है। दूसरा अपने पास में है कि यहाँ पर मेल गैमेट्स फ्लैजिलेटेड पूछा है, इसका मतलब अपने पास में ब्राउन एल्गी का अपने को मेंबर यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो 30 जो है इसमें ब्राउन एल्गी का मेंबर एक्टोकार्पस है, तो हम आंसर क्या लगा देंगे, एक्टोकार्पस। नेक्स्ट है in which of the following gametophyte is not independent free living, कि अपने पास में किसका गैमेटोफाइट जो होता है वो इंडिपेंडेंट और फ्री लिविंग नहीं होता है। बच्चों एक बार फिर मैं गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट के कॉन्सेप्ट पर आपको लेके चल रहा हूं, तो एक बार आप फिर से ध्यान दीजिएगा। स्पोरोफाइट आपको पता है टू एन होता है, इसमें मियोसिस होगा और इससे क्या बनेगा बेटा, अपने पास में हैप्लोइड जनरेशन बनेगी, इसको अपन क्या कहते हैं, गैमेटोफाइट कहते हैं। गैमेटोफाइट का फ्यूजन होगा, वापस से क्या बनेगा, स्पोरोफाइट। इस प्रोसेस को अपन क्या कहेंगे, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। आप लोगों को पता है कि एल्गी और ब्रायोफाइट्स में, एल्गी और ब्रायोफाइट्स में अपने पास में डोमिनेंट जो पीडी थी, डोमिनेंट जनरेशन थी, वो कौन थी, गैमेटोफाइट। स्पोरोफाइट शॉर्ट लिविंग था। जबकि टेरिडो, जिम्नो और एनजीओ, ठीक है, इनमें अपने पास में कौन होता है बेटा, टेरिडो, जिम्नो और एनजीओ में अपने पास में डोमिनेंट जो होता है वो हमारे पास कौन सी जनरेशन होती है, स्पोरोफाइट जनरेशन होती है। अब यहां पर आपसे पूछा है कि gametophyte non independent free living. अब यहां पर देखो एल्गी और ब्रायो में गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है, लेकिन खास बात यहां आती है टेरिडो में। टेरिडो में गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों ही फ्री लिविंग है। तो इसका मतलब गैमेटोफाइट फ्री लिविंग किस किस में हो गया, एल्गी, ब्रायो और टेरिडो में। तो अब इसमें एग्जाम्पल अपन छाट लेंगे जिसमें नॉट फ्री लिविंग होगा वो या तो जिम्नोस्पर्म होगा या एंजियोस्पर्म। तो पाइनस एग्जाम्पल दे रखा है जो किसका है हमारे पास में, जिम्नोस्पर्म का। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the following five statement A to E and select the option with all correct statement. आपको पांच स्टेटमेंट पढ़ने हैं और इसमें से सभी जो करेक्ट स्टेटमेंट है उनको आपको क्या करना है बेटा, सेलेक्ट करना है। तो अब देखिएगा, पहला, mosses and lichens are the first organism to colonized a bare areas. ठीक है, मॉस और लाइकेन किसी भी नग्न चट्टान पर बसने वाले पहले ऑर्गेनिज्म होते हैं। सही बात है, पायोनियर कम्युनिटी है बेटा, सबसे पहले अपने पास में वहां पर जाकर अधिकार जमाते हैं, तो पहला राइट है। दूसरा कह रहा है कि Selaginella is a homosporous Pteridophyta, बिल्कुल गलत है। सेलेजिनेला, साल्विनिया, एजोला ये हेट्रोस्पोरस एक्वेटिक टेरिडोफाइट्स हैं, जो एक्वेटिक हैं ज्यादातर वो ही हेट्रोस्पोरी शो कर रहे हैं। ठीक है, दूसरा है साइकस में प्रवाल मूल में वैम होता है, साइकस की प्रवाल मूल में वैम नहीं होता है, माइकोराइजा एसोसिएशन नहीं होता है, तो अपने पास में क्योंकि बीजीए का एसोसिएशन है वहां पर, जबकि फंजाई का एसोसिएशन वैस्कुलर माइकोराइजा बनाएगा, तो ये अपने पास में रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट है main plant body in bryophyte is gametophytic, अभी आपको एक्सप्लेन किया था, और whereas pteridophyte is sporophyte, बताया था टेरिडोफाइट की मेन बॉडी स्पोरोफाइट होती है, लेकिन दोनों फ्री लिविंग होती है, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट, तो ये स्टेटमेंट राइट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है in gymnosperm male and female gametophyte present with in sporangia located on sporophyte, सही बात है। तो ये हमारे पास में तीन स्टेटमेंट सही है, ए, डी और ई, बाकी रॉन्ग है दो स्टेटमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है which one is wrong statement, कि रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है। पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है brown algae have chlorophyll A and C and fucoxanthin, बिल्कुल सही बात है, ब्राउन एल्गी में क्लोरोफिल ए होता है और अपने पास में सी भी होता है, फ्यूकोजेंथिन भी होता है। दूसरा कह रहा है archegonia are found in bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, ठीक है, ये भी बात तो अपने पास में सही है कि अपने पास में आर्किगोनिया जो फीमेल रिप्रोडक्टिव वाला पार्ट होता है वो अपने पास में इन सब में प्रेजेंट होता है और आर्किगोनिया कहलाता है, तो ये बात भी सही है। म्यूकर हैज बाइफ्लेजिलेटेड जूस्पोर, नहीं बेटा, म्यूकर में स्पोरेंजियोस्पोर होते हैं जिनमें फ्लैजिला नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट है haploid endosperm is the typical feature of gymnosperm, ये बिल्कुल सही बात है। जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म है वो बिफोर फर्टिलाइजेशन अपने पास में प्रोड्यूस होता है और बिफोर फर्टिलाइजेशन फीमेल गैमेटोफाइट से बनता है, इसलिए हैप्लोइड होता है। ये चीज लर्न भी करना, विदाउट फर्टिलाइजेशन अपने पास में और किससे पहले, फर्टिलाइजेशन से पहले और बिफोर फर्टिलाइजेशन और फीमेल गैमेटोफाइट से पैदा होने वाला अपने पास में एंडोस्पर्म किसमें पाया जाता है, जिम्नोस्पर्म में, इसलिए वो हैप्लोइड होता है। तो थर्ड रॉन्ग हो गया, बाकी सही है बेटा।
नेक्स्ट है चूज द रॉन्ग स्टेटमेंट, आपको गलत कथन का चयन करना है। पहला है yeast is unicellular and useful in fermentation, बिल्कुल सही बात है, यूनिसेलुलर होता है और फर्मेंटेशन में यूज होता है। Penicillium is the multicellular and produce antibiotic, बिल्कुल सही बात है। पेनिसिलियम अपने पास में मल्टीसेलुलर फंजाई होता है और इससे प्रथम एंटीबायोटिक पेनिसिलिन प्राप्त की गई थी। Neurospora are use to study of biochemical genetics, आपको पता है प्लांट किंगडम की ड्रोसोफिला के नाम से जाना जाता है, इसलिए अपने पास में जेनेटिक, अ, जितने भी एक्सपेरिमेंट है उनके लिए, उनके अध्ययन के लिए उपयोगी होता है। नेक्स्ट है morel truffles are poisonous mushroom, नहीं एडेबल है बेटा, खाने योग्य है, पॉइजनस नहीं है, तो ये हमारे पास में स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, बाकी स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है the imperfect fungi which are decomposer of litter and help in mineral cycle belong with. Imperfect दे दिया बेटा, इम्परफेक्ट का मतलब हो गया अपूर्ण, अपूर्ण का मतलब जिनमें अभी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की खोज नहीं हुई, तो ड्यूटेरोमाइसिटीज के जो मेंबर है उनमें या तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिस्कवर्ड नहीं हुआ है या फिर अपने पास में एब्सेंट है, तो यहाँ पर ड्यूटेरोमाइसिटीज आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, one of the major component of cell wall of most fungi is. Fungi की कोशिका भित्ति का मुख्य अवयव कौन सा है? तो आप लोग जानते हो कि फंजाई की कोशिका भित्ति पॉलीसेकेराइड की बनी होती है, जिसमें काइटिन मुख्य पॉलीसेकेराइड की भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, in bryophytes and pteridophytes transport of male gametes are required. आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स स्थलीय पादप है, लेकिन पूर्णतया सफल स्थलीय पादप इनको नहीं माना जाता है, इनको सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल प्लांट नहीं माना जाता है, क्योंकि इनमें मेल गैमेट्स और फीमेल गैमेट्स को ट्रांसफर करने के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है या फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए हम इनको अपने पास इंक्लूड नहीं करते हैं सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल प्लांट में। तो वाटर हमारे पास में जल आवश्यक होता है, ये एनसीईआरटी की ही लाइन है। सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, आपको सही स्टेटमेंट छांटना है। पहला है Salvinia, ginkgo and Pinus all are gymnosperm. Salvinia pteridophyte का मेंबर है बेटा, तो स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो जाएगा। दूसरा है sequoia is the one of tallest tree, सबसे बड़ा पेड़ जो है जिम्नोस्पर्म का 90 मीटर लंबा वो सिकुआ है, तो ये स्टेटमेंट सही है। The leaves of gymnosperm are not well adapt, नहीं, ये तो एडप्ट होती है एक्सट्रीम कंडीशंस के लिए, जैसे अपने पास में high temperature, high wind velocity, xerophytic adaptation, इन सब के लिए अपने पास में जिम्नोस्पर्म की लीफ एडप्ट होती है, तो ये रॉन्ग हो गया। Gymnosperm are both homosporous and heterosporous, नहीं, जिम्नोस्पर्म में केवल हेटेरोस्पोरस होते हैं, कोई भी जिम्नोस्पर्म ऐसा नहीं होता है जो होमोस्पोरस होगा, तो ये भी रॉन्ग हो गया, तो आंसर चला जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, an example of colonial algae. Colonial algae आपको पता है बेटा वोल्वैक्स है, वोल्वैक्स के अंदर डॉटर कॉलोनी बनती है, पेरेंटल कॉलोनी बनती है, सिनोबियम कहलाती है, और अपने पास में ये आंसर चला जाएगा Volvox. Zygotic meiosis is the characteristic of, NEET 2017 का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो बेटा क्या होता है, अभी फिर एक बार उस लाइफ साइकिल पर आते हैं। हम कहते हैं कि स्पोरोफाइट जो होता है वो अपने पास में टू एन होता है, टू एन होता है वो क्या होता है स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट जो होता है वो अपने पास में क्या होता है बेटा, हैप्लोइड होता है। अब आप लोग ये अच्छे से जानते हो कि एल्गी के अंदर अपने पास में हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, मतलब गैमेटोफाइट मैन प्लांट बॉडी होती है। गैमेटोफाइट क्या करेगा बेटा, माइटोसिस करेगा, और माइटोसिस से अपने पास में क्या होंगे, गैमेट्स बनेंगे, और इन गैमेट्स का अपने पास में क्या होगा बेटा, फ्यूजन होगा, और फ्यूजन होकर के अपने पास में एक स्ट्रक्चर बनेगी जो टू एन होगी, और इस स्ट्रक्चर को अपन बोलेंगे जाइगोट। एल्गी के अंदर जो गैमेट स्पोरोफाइट है वो अत्यंत हासित होता है, वेरी रिड्यूस्ड स्ट्रक्चर होती है, और उसमें केवल एक सेल बनती है, वो सिर्फ कौन होता है, जाइगोट, और ये भी बहुत अल्प समय के लिए बनता है। तो जाइगोट में ही तुरंत मियोसिस हो जाता है, और जाइगोट में मियोसिस होता है तो ऐसे मियोसिस को क्या बोलते हैं बेटा, अपने पास में जाइगोटिक मियोसिस, और क्या बन जाते हैं अपने पास में स्पोर, और स्पोर अंकुरित होकर के क्या बना लेंगे, गैमेटोफाइट। तो स्पोरोफाइट के रूप में सिर्फ जाइगोट आया जो बहुत अल्प समय के लिए आया, तो इसलिए जाइगोटिक मियोसिस उसमें पाया जाता है जिसमें हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल दिखाई देगा, और वो कौन होंगी, एल्गी। तो एल्गी में भी हमें हैप्लोन्टिक छांटना है क्योंकि फ्यूकस एक्सेप्शन आती है, तो हमारे पास में क्लैमाइडोमोनास अपने पास में इसमें आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है life cycle of Ectocarpus and Fucus respectively are. मैंने आपको पहले बताया था ये एक्सेप्शन है, इसमें डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की तरह, तो haplodiplontic and diplontic life cycle answer second हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेलेक्ट मिसमैच, आपको बेमिलान को इसमें सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले देखो बेटा साइकस डायसियस, बिल्कुल सही बात है, साइकस में मेल और फीमेल अपने पास में अलग-अलग प्लांट पर होते हैं, इसलिए अपन यूनिसेक्सुअल या डायसियस की इसको श्रेणी में रखेंगे।
साल्विनिया मैंने आपको बताया टेरिडोफाइट है, हेट्रोस्पोरस होता है, सही बात है। इक्विसिटम होमोस्पोरस होता है, ये भी सही बात है। हेट्रोस्पोरस वो टेरिडोफाइट हैं जो दो तरह के स्पोर पैदा करते हैं, जो स्पोर साइज में बड़े होते हैं मेगा स्पोर कहलाते हैं, जो स्पोर साइज में छोटे होते हैं माइक्रो स्पोर कहलाते हैं। तो इनसे अपने पास में और कई ब्रायोफाइट्स और कई टेरिडोफाइट्स ऐसे होते हैं जो एक ही तरह के स्पोर पैदा करते हैं, उन्हें हम होमोस्पोरस की श्रेणी में रखते हैं। टेरिडोफाइट्स में सबसे पहले हेट्रोस्पोरी हमें देखने को मिली थी, तो ये दोनों टेरिडोफाइट्स के एग्जाम्पल हैं, सही है। पाइनियस, पाइनस जो है बेटा, पाइनस हमारे पास में ऐसा प्लांट है जिसमें मेल और फीमेल एक पर ही होते हैं, तो ये अपने पास में मोनोसियस प्लांट है, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is wrongly matched, आपको गलत मिलान को आपको छांटना है। जैमा कप मार्केंशिया, बिल्कुल सही बात है, जिसमें जैमा बनते हैं मार्केंशिया में होता है। यूनिसेलुलर एग्जाम, अ, ऑर्गेनिज्म अपने पास में क्लोरेला, बिल्कुल सही बात है। बायोफ्लैजिलेटेड जूस्पोर, बिल्कुल सही बात है, अपने पास में किसमें बनते हैं, ब्राउन एल्गी में। और यूनिफ्लैजिलेटेड गैमेट्स, मैंने आपको पहले ही बोला था कि रेड एल्गी के लाइफ में कोई भी मोटाइल स्टेज नहीं होती है, तो हमारे पास में यहाँ पर आंसर जो है वो फोर हो जाएगा। नेक्स्ट है winged pollen grain are present in, winged pollen grain आपको पता है बेटा पाइनस का पोलन ग्रेन इस प्रकार का होता है, ये विंग शेप्ड होता है, तो ये विंग्ड पोलन ग्रेन होते हैं। आपको पता है कि पाइनस का येलो कलर का, अ, पोलन ग्रेन होता है और जब ये पोलन ग्रेन हवा में आते हैं तो बहुत ज्यादा मात्रा में आते हैं और इसकी वजह से ऐसा लगता है कि जैसे सल्फर रेन हो रही हो। येलो कलर के पोलन ग्रेन धीरे-धीरे अपने पास में नीचे जमीन पर आते हैं, इसे अपन सल्फर रेन के नाम से भी जानते हैं इसके पोलिनेशन को। तो विंग्ड पोलिनेशन जो होता है या पोलन ग्रेन होता है वो किसमें देखने को मिलता है, पाइनस में देखने को, ठीक है। नेक्स्ट है after karyogamy followed by meiosis, मतलब और स्पोर्स आर प्रोड्यूस एक्सोजीनसली। देखो बेटा एक्सोजीनसली स्पोर अपने पास में बेसिडियोमाइसिटीज में देखने को मिलते हैं, तो एक्सोजीनसली स्पोर अपने पास में बेसिडियोमाइसिटीज में देखने को मिलेंगे, तो इसमें हमें बेसिडियोमाइसिटीज का एग्जाम्पल छांटना है एग्रिकस। आप लोग जानते हो फाइको में, अ, अपने पास में एंडोजीनसली होता है, एस्को में एंडोजीनसली होता है, ड्यूटेरो में एब्सेंट होता है, बेसिडियो में एक्सोजीनसली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के स्पोर बनते हैं जिनको अपन बेसिडियो स्पोर बोलते हैं। नेक्स्ट है oxygen is not produce during photosynthesis by, किसके द्वारा ऑक्सीजन प्रोड्यूस नहीं की जाएगी? तो बेटा आप लोग जानते हो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया अपने पास में सल्फर के ऑक्सीडेशन से एनर्जी लेते हैं, एच टू ओ की जगह यहाँ पर इलेक्ट्रॉन सोर्स एच टू एस होता है, ठीक है। तो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया आंसर चला जाएगा, बाकी तो सब में अपने पास में ऑक्सीजनेटिक फोटोसिंथेसिस होता है। ये प्रोकैरियोट है।
नेक्स्ट है which of the following statement is correct. आपको करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर सिलेक्ट करना है। Horse tail is gymnosperm. Horse tail जो है बेटा ये अपने पास में टेरिडोफाइट्स है और जंगल में आग लगने के लिए उत्तरदायी होते हैं। इनकी टेल हॉर्स मतलब इनकी जो लीफ होती है ऐसे हॉर्स की टेल के जैसे बाल होते हैं ना वैसी होती है, और इनमें सिलिका पाया जाता है जिसमें फ्रिक्शन होने की वजह से जंगल में आग लग जाती है। साइकस और सिड्रस साधारणतः तने अशाखित होते हैं। साइकस का तो जरूर होता है लेकिन सिड्रस का नहीं होता है। नेक्स्ट है Selaginella are heterosporous while Salvinia homosporous. बिल्कुल गलत बात है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी एग्जांपल में बोला था। सेलेजिनेला, साल्विनिया, मार्सिलिया और एजोला ये सारे क्या हैं, हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट है। Ovule are, ovule are not enclosed by ovary wall in gymnosperm, ये सही बात है। अनावृत बीजियों में बीजांड अंडाशय भित्ति से परिबद्ध नहीं होते हैं क्योंकि बीजांड पर अंडाशय भित्ति नहीं पाई जाती है और अपने पास में ये नेक्ड होते हैं और इसलिए वहां पर फल का निर्माण नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is incorrect. आपको गलत कथन को छांटना है। Conidia are produced exogenously, ascospore endogenously, सही बात है। कोनिडिया बाहर की तरफ पैदा होते हैं किसी पर भी, इस तरह से पेनिसिलियम का डायग्राम आपको बना करके दे रखा है ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में, और एस्कस के अंदर एस्कोस्पोर बनते हैं इस तरह से। ईस्ट है फिलामेंटस बॉडी, नहीं बेटा, ईस्ट एक्सेप्शनली फंजाई में रखा गया है क्योंकि यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, मेंबर प्रोटिस्टा का होना चाहिए था, लेकिन एक्सेप्शनली किसमें रखा गया है, फंजाई में। तो इसमें माइसीलियम नहीं बनता है, अपने पास में यूनिसेलुलर होता है, तो यही रॉन्ग हो गया। मोरेल्स और टफेल्स एडेबल हो गए, और क्लेविसप एल्कलॉइड और एलएसडी, एलएसडी ये मेनली हेलुसिनोजन सबस्टेंस होता है बेटा, ये भी डेंजर हेलुसिनोजन सबस्टेंस होता है। लर्सिक एसिड, डाइमिथाइलामाइड। नेक्स्ट है Pinus seed can not germinate and established without fungal association, this is because Pinus के बीज, अ, कवक के सहयोग के बिना अंकुरित व स्थापित नहीं हो सकते। ये क-, इसका कारण क्या है? क्योंकि बेटा देखो पाइनस को अपने पास में वाटर एब्जॉर्प्शन करने के लिए या फास्फोरस एब्जॉर्प्शन करने के लिए माइकोराइजा या फंजाई का संबंध जरूरी है, तो फंजाई का सिम्बायोटिक एसोसिएशन उसके सीड में ही हो जाता है। तो इसका मतलब, अ, सीड हार्ड है, नहीं, सीड कोट हार्ड नहीं है। It seed contain inhibitor, inhibitor का कोई लेना देना नहीं है। एम्ब्रियो इनमैच्योर, ये तो अपने पास में क्या हो गए बेटा, डोरमेंसी के कैरेक्टर हो गए, डोरमेंसी नहीं होती है, ठीक है। It has obligate association of mycorrhiza, ये सही होगा क्योंकि इसका संबंध बनेगा तभी ये क्या करेगा, खुद को जर्मिनेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में 50, from evolutionary point of view retain, uh, of the female gametophyte with developing young embryo on the parent sporophyte for some time is first observed in. मतलब ये बात अपने पास में कहीं ना कहीं हेट्रोस्पोरी से रिलेटेड आ गई है। आप लोग हेट्रोस्पोरी को बहुत अच्छे से जानते हो।
कि हेट्रोस्पोरी में भी यही होता है कि, अ, जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो कुछ समय के लिए किससे जुड़ा हुआ होता है, मादा युग्मकोद्भिद कुछ समय के लिए तरुण भ्रूण को धारण करने वाला पहला विकास जो देखा गया था वो टेरिडोफाइटा में देखा गया था। एनसीईआरटी की लाइन है, इसको अपन फिर इसमें धीरे-धीरे एम्ब्रियो बन जाता है या सीड हैबिट के नाम से भी इसको जाना जाता है। नेक्स्ट है which of the following pair is unicellular algae. Unicellular algae आपको छांटना है तो क्लोरेला और स्पाइरुलिना जो है ये यूनिसेलुलर एल्गी के अंदर हमारे पास में आ जाती है बेटा। नेक्स्ट है floridean starch has the similar to, ये अपने पास में रेड एल्गी के अंदर स्टोरेज फूड है और ये इसमें एमाइलोपेक्टिन ज्यादा होता है तो ये ग्लाइकोजन के सिमिलर हो जाता है, तो एमाइलोपेक्टिन एंड ग्लाइकोजन के सिमिलर स्ट्रक्चर हो जाती है। नेक्स्ट अपने पास में है आ, कौन सा पादप उभयलिंगाश्रयी है, मोनोसियस है। तो मोनोसियस में अपने पास में अभी कारा के बारे में बात हो ही रही थी कि मेल और फीमेल एक ही प्लांट पर होते हैं तो उनको अपन मोनोसियस की कैटेगरी में रखते हैं और मोनोसियस का एग्जाम्पल हमारे पास में कौन हो जाता है, कारा। नेक्स्ट है which of the following algae contain mannitol. Mannitol brown algae के अंदर स्टोरेज फूड होता है, ठीक है, तो ब्राउन एल्गी का एग्जाम्पल एक्टोकार्पस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है gemmae are present in, gemmae के बारे में बात कर रहा है तो देखो बेटा पहला ऑप्शन है टेरिडोफाइट नहीं, सम जिम्नोस्पर्म नहीं, सम लीवरवर्ट नहीं, ऑल लीवरवर्ट या मैक्सिमम लीवरवर्ट आता तो ये भी नहीं होगा, तो आंसर क्या चला जाएगा, मोसेज। किसमें प्रेजेंट होते हैं जेमी, मोसेज में प्रेजेंट होते हैं, तो 55 का आंसर हो जाएगा 4। हाँ भाई नेक्स्ट है genera like Selaginella and Salvinia produce two kinds of spore, such plants are known as, जिसमें दो अलग-अलग टाइप के स्पोर बनते हैं, एक बड़ा स्पोर एक छोटा स्पोर, बड़ा मेगा स्पोर छोटा माइक्रो स्पोर, वो कहलाते हैं हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट। तो आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट है which of the following algae produced carrageen. Carrageen आपको पता है रेड एल्गी का प्रोडक्ट है अपने पास में जेलेडियम और ग्रासिलेरिया से, तो आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट है इनकरेक्टली मैच आपको छाटना है। यूलोथ्रिक्स ग्रीन एल्गी है बेटा, मिनिटोल ब्राउन एल्गी में फूड स्टोरेज होता है तो पहला ही रॉन्ग हो गया। पोरफायरा बिल्कुल फ्लोरिडन स्टार्च, वोलवैक्स में स्टार्च, एक्टोकार्पस में फ्यूकोजेंथिन पिगमेंट होता है, तीन सही है, फर्स्ट आंसर रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है hydrocolloid carrageen is obtain from, अभी बात हुई थी कैरागिन किससे प्राप्त होता है, तो अपने पास में रेड एल्गी, केवल रेड एल्गी रोडोफाइसी ओनली, जिनसे हम कैरागिन ऑब्टेन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है match the plant with the kind of life cycle its exhibit, मतलब कौन सा लाइफ साइकिल उसके अंदर सुटेबली प्रेजेंट है। तो सबसे पहले स्पायरोगायरा की बात करते हैं। स्पायरोगायरा आपको पता है स्पाइरोगायरा, फर्न, फ्यूनेरिया, साइकस, इनकी इनकी लाइफ साइकिल से अपने को क्या करना है बेटा, मैच करना है 60 नंबर का। तो सबसे पहले है spirogyra, dominant diploid sporophyte vascular plant with highly reduced male and female gametophyte. इसका मतलब ये एनजीओ और जिम्नो का एग्जाम्पल है, तो इसको फ्यूनेरिया से मिला दो। Dominant haploid free living gametophyte, इसका मतलब ये अपने पास में ब्रायोफाइटा से रिलेटेड है। और dominant haploid sporophyte alternating with reduced gametophyte prothallus, ये टेरिडोफाइटा से रिलेटेड है बेटा। और अपने पास में dominant haploid leafy gametophyte alter, ये अपने पास में मोसेस से रिलेटेड है। तो ये स्टेटमेंट किस किस से रिलेटेड है वो मैंने आपको लिख दिया है। पहला है प्रभावी द्विगुणित बीजाणुद्भिद सवैन उत्तकीय पादप जिसमें नर व मादा युग्मकोद्भिद अत्यंत लघुकृत होते हैं, मेल और फीमेल रिड्यूस होते हैं गैमेटोफाइट। और वैस्कुलर आ गया, इसका मतलब टेरिडो ब्रायो, मतलब ब्रायो हट गया और एल्गी हट गई। अब अपने पास में टेरिडो जिम्नो और एनजीओ में छांटना है। और इसमें भी हम जिम्नो और एनजीओ को महत्वपूर्ण मानेंगे क्योंकि अपने पास में क्या लिखा हुआ है, नर व मादा युग्मक अत्यंत हासित लिखा हुआ है और टेरिडो में ये हासित नहीं होते हैं। दूसरा है प्रभावी अगुणित स्वतंत्र युग्मकोद्भिद, ये बिल्कुल बात किसकी है, ब्रायोफाइट्स की है। तीसरा है dominant diploid sporophyte alternating with reducing gametophyte, prothallus की बात हो गई, इसका मतलब ये टेरिडोफाइट हो गया। और अपने पास में यहाँ पर लीफली गैमेटोफाइट की बात हो गई, इसका मतलब क्या हो गया, मोसेज हो गया। तो फ्यूनेरिया मोसेज है, सी आ गया, इसमें अपने पास में डी आ गया, ये अपने पास में क्या हो गया बेटा, फर्न हो गया, बी हो गया, और ये अपने पास में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। तो अपने पास में लिस्ट एक को लिस्ट सेकंड के साथ में आपको मिलाना है। तो सबसे पहले है क्लेमाइडोमोनास, ये एल्गी है, साइकस जिम्नोस्पर्म है, सेलेजिनेला अपने पास में क्या है बेटा, टेरिडोफाइट है, और स्पेगनम हमारे पास में क्या है, मॉस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the following statement and identify character related to algae show in the diagram. ये डायग्राम में जो एल्गी दी गई है ये अपने पास में कौन है बेटा, कारा है। तो कारा से रिलेटेड स्टेटमेंट आपको छाटना है। It is the member of Chlorophyceae, सही है। Food is store in the form of starch, सही है। मोनोसियस सो सोइंग ऊगोनियम एंड अपने पास में एंथ्रीडियम। तो अपने पास में मोनोसियस प्लांट जो है ये मोनोसियस प्लांट है, ठीक है, और इसमें अपने पास में ओगोनियम और एंथ्रीडियम प्रेजेंट होती है, उनके नाम अलग होते हैं। फूड स्टोर लेमिरन मिनिटोल नहीं होता क्योंकि ये ब्राउन एल्गी का है। इट्स डोमिनेंस पिगडम फ्यूकोजेंथिन नहीं होता, ये ब्राउन एल्गी में। तो हमारे पास में सही स्टेटमेंट जो है वो कौन से हैं, ए, बी और सी, तो फोर आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपके अपने पास में ये कंप्लीट हो गई। तो इसमें 62 अपने टोटल क्वेश्चंस थे जो आए हुए थे। अब आपको NEET के लिए Best ऑफ लक, आप लगातार तैयारी करते रहे, CLC आपको मटेरियल उपलब्ध कराता रहेगा। Thank you.